जैसा कि आप लोग जान रहे हैं, 28 तारीकों चंसेकर आजात की गाड़ी पर हमला हुआ था, वो फार्टून और गाड़ी में सवार थें, इसमें SSP साहरन पुर्दवारा त्वरीत तौर पर 5 टीमें बनाई गई थी, SP City, SP देहाद, CEO देवबंद, स्वार्ट और सर्विलांस क ये टीमें लगातार काम कर रही थी और हर घंटे इनकी मॉनिटरिंग की जा रही थी, इसी क्रम में ये तत्थ निकल कर सामने आया कि ये चार लड़के हैं, एक बिक्की जो की हर्याने कराने वाला है, एक बिक्की रंकंडी कराने वाला है, एक प्रिशान्त है और एक की जा रही थी उस बयान-बाजी में काफी ऐसी चीज़े थी इसको लेकर हम लोग में काफी नाराजगी थी उल्टे सिदे जो बयान थे इसलिए ये लोग आ रहे थे और रोधाना टोल पर इनोंने देखा कि उल्चंद सिखर का काफिला था था ठदकाल इनोंने अटाइक करने प्रेस्ट नोट में में इस पूरे घटना क्रम में डीजीपी महोदय द्वारा जो पुलिस टीम काम कर रही थी उसको 50,000 रुपय का पुरिशकार प्रदान किया गया है घटना का जल्दी से जल्दी इनके अनावरन करने के कारण इनकी गिरफतारी हर्याना से की गई है वहाँ यहां के टीम गई और वहाँ पापर थाने में इंटरी कराई गई है इंटरी कराके इनके गिरफतारी की गई लाये गया इने वहाँ से और इसमें जो भी राजपत्री तधिकारी लगे हुए उन सभी को प्रसस्ति पत्र भी प्रदान किया जा रहा है जी इनका अपराधी कित्यास हमने मैंसन कर दिया क्रश्नोट में 307 के और कुछ अने मामले पूर में है उस सारी चीजें हमने आप लोको में से तेनका अपराधी कित्यास अभी तक हमें प्राप्त हुआ है हत्यार इनके पास थे हैं जैसा कि मुने बता है पूरू में भी इन्होंने 307 की और एक लूट के घटना में भी यह सामिल रहे हैं देवबंद में तो इनका अपरादी कित्यास बाले से रहा है जिस बयानों से यह आध हुए दे क्या वो राधितिक बयान थी है जातिकर बयान के कुछ बताया है इन्होंने यह सारी चीजें ब्रिहद अभी इसमें पूछताच की जानी है काफी तत्य भी और सामने आने हैं तो इनको हमें नीमानुसार अभी मजिस्टेट के सामने पेश कर है और सारी के गिरफतारी हुई है और यह सारे के सारी चारों के जारों गिरफतारी है हाँ फारिंग इसलिए की गई थी है थैंक्यू